Personal details, dispensary details, address details, nominee details, family details, bank details, इन सब में आप जो बदलाव कर सकते हो, फैमिली मेंबर को ऐड करना है। दोस्तों अगर आप ESIC member हैं, ip person हैं, तो आप सभी के लिए ज़बरदस्त अपडेट है। ESIC डिपार्टमेंट की तरफ से जो है तीन नए ज़बरदस्त अपडेट किए गए हैं, जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, अच्छी तरह से समझाऊंगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अब आप आपका जो ESIC अकाउंट है उसमें आपको अपने नाम में कुछ बदलाव करवाना है, पिताजी का नाम चेंज करवाना है, मदर नेम जो चेंज करवाना है, या फिर जो है आपका नाम गलत अपडेट हो गया तो उसको ठीक करना है, या फिर आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें उसको अपडेट करना है, बदलना है, तो वो आप ऑनलाइन कर सकते हो। नॉमिनी ऐड करना है तो वो भी आप कर सकते हो। अपने ESIC अकाउंट में फैमिली मेंबर को ऐड करना है तो वो भी आप कर सकते हो, और इसके साथ साथ बैंक अकाउंट की जो डिटेल है वो भी आप ऐड कर सकते हो, और स्टेटस भी आप पता कर सकते हो। तीन नए शानदार ज़बरदस्त अपडेट किए गए हैं ESIC डिपार्टमेंट की तरफ से। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, पहले ऐसी कोई भी फैसिलिटी नहीं थी। बिना किसी तरीके मैं आपको दिखा देता हूं कहां पर ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, बट उससे पहले वीडियो को अभी से लाइक कर दो, बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं, सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up। चलिए अब चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है। जो स्टेप मैं यहाँ पर कंप्यूटर पर दिखा रहा हूँ वो सेम स्टेप आप जो अपने मोबाइल से फॉलो करके अपने मोबाइल से भी जो है आप ये काम कर सकते हो। कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, और आपको सर्च करना है ESIC। तो यहाँ पर ESIC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है E S I C dot G O V dot I N ये आ जाएगी, इसको ओपन कर लेना है। बाकी इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। यहाँ पर इसको क्लोज कर देते हैं। अब यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, insured person beneficiary, IP person beneficiary, इस पर आपको क्लिक करना है। ये रिडायरेक्ट करेगा, बेनिफिशरी का जो पोर्टल है वहां पर लेके जाएगा। बाकी इस पोर्टल का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लैंग्वेज, आपको जो भी लैंग्वेज आती है, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, जो भी आती है अपने हिसाब से यहाँ पर आप सेलेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये जो ip person का जो ऑप्शन है, Insured Person का जो ऑप्शन है, ये आपको सेलेक्ट करना है। ये है ESI स्टाफ के लिए, ठीक है। बट आपको यहाँ पर ये Insured Person का जो ऑप्शन है ये आपको सेलेक्ट करना है। जब ये सेलेक्ट कर लें उसके बाद यहाँ पर यूजर नेम आपको मेंशन करना है, यहाँ पर पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके लॉगिन कर लेना है। पहले आपको अकाउंट क्रिएट करना रहेगा, तो यहाँ पर देखिए साइन अप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिए अगर अकाउंट नहीं है तो। मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना रखी है कि कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वो वीडियो देखकर आप जो अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ पर देखिए फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके अपना जो पासवर्ड भी आप बना सकते हो। तो चलिए पूरी डिटेल मेंशन करके मैं लॉगिन कर लेता हूं। तो यहाँ पर मैंने सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है। अब जो तीन अपडेट किए हैं के बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा न्यू करके अपडेट पर्टिकुलर्स, ठीक है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हो personal details, dispensary details, address details, nominee details, family details, bank details. इन सब में आप जो बदलाव कर सकते हो। फैमिली मेंबर को ऐड करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो, नॉमिनी ऐड करना है तो यहाँ से कर सकते हो, एड्रेस में बदलाव करना है तो यहाँ से कर सकते हो, डिस्पेंसरी चेंज करनी है तो यहाँ से कर सकते हो, बैंक अकाउंट नंबर ऐड करना है, अपडेट करना है तो यहाँ से कर सकते हो। और पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे मोबाइल नंबर, मैरिड है या फिर अनमैरिड है, उसमें बदलाव करना है, मोबाइल नंबर चेंज करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो। अब वन बाय वन जो है सारे ऑप्शन ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से यहाँ पर आपका जो नाम है, आधार कार्ड में कुछ और है, यहाँ पर कुछ और है, तो यहाँ पर आधार कार्ड में जो नाम है वो यहाँ पर आप मेंशन करके रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। और यहाँ पर फादर नेम का भी ऑप्शन है, है ना। और इसके साथ साथ यहाँ पर देखिए मैरिड है या फिर अनमैरिड है, ये भी आप जो है यहाँ पर चेंज कर सकते हो, date of birth में बदलाव कर सकते हो। और यहाँ पर जो भी आपको करेक्शन करना है वो आप यहाँ पर मेंशन करके उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एविडेंस प्रूफ अपलोड करना रहेगा। उससे पहले टाइप ऑफ प्रूफ यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि भाई आप क्या अपलोड करोगे, आधार करोगे, driving licence, PAN card, passport, ration card, voter ID, BPL certificate, birth certificate, death certificate, passbook, chequebook, जो भी है यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद छोटा सा बॉक्स है, इस पर क्लिक करके अपडेट का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे वो PDF, JPG and JPEG format में होना चाहिए और मैक्सिमम साइज 200 केबी का होना चाहिए। तो यहाँ से आप जो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है, पर्सनल जो डिटेल है वो आप ठीक कर सकते हो। इधर यहाँ पर हो गया फादर नेम हो गया, जेंडर भी हो गया, यहाँ पर यूएन नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, टाइप ऑफ प्रूफ यहाँ पर आपको जो है सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हो, आधार करना चाहते हो, आधार सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर चूज फाइल का ऑप्शन इस पर क्लिक करके आपको जो अपलोड कर देना है। और यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन इस पर क्लिक करके फिर जो है छोटा सा बॉक्स है इस पर टिक करना है, अपडेट कर देना है, ठीक है। तो हमें कोई बदलाव नहीं करना, तो यहाँ से आप कर सकते हो। चलिए इसको क्लोज कर देते हैं, बंद कर देते हैं, ठीक है। हमें कोई भी बदलाव नहीं करना, इसको बंद कर दिया। अब दूसरा डिस्पेंसरी डिटेल्स, इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है डिस्पेंसरी भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर जो भी स्टेट है आपका वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जैसे कि यहाँ पर आसाम सेलेक्ट किया, फिर यहाँ पर आसाम के जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पर आ जाएंगे और उसका यहाँ पर एड्रेस मेंशन करना है। और उसके बाद जो है अपडेट, यहाँ पर छोटा सा बॉक्स है, इस पर टिक करके अपडेट पर करेंगे तो ये जो है रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी। तो यहाँ से आप जो डिस्पेंसरी भी आप चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। क्लोज कर देते हैं।
और यहाँ पर तीसरा है एड्रेस डिटेल्स, इस पर क्लिक करेंगे तो विंडो ओपन होगी। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर को भी अपडेट कर सकते हो। यहाँ पर एडिट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए वो एडिट हो गया। अब यहाँ पर मोबाइल नंबर मेंशन कीजिए और फिर उसके बाद वैलिडेट कीजिए। आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, ओटीपी मेंशन करके आप जो है रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो, मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हो। यहाँ पर अपना एड्रेस भी आप चेंज कर सकते हो, है ना, प्रेजेंट, प्रेजेंट एड्रेस और यहाँ पर जो पिन कोड, ये सब चीज़ें यहाँ पर मोबाइल नंबर यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर भी जो है प्रूफ ऑफ एविडेंस आपको लगाना पड़ेगा। देखिए proof of evidence, type of proof यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए, आधार, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है आधार सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आधार की फोटोकॉपी जो है स्कैन कॉपी अपलोड कर दीजिए और same PDF JPG, JPG format में होनी चाहिए और साइज 200 केबी का होना चाहिए। आपके मोबाइल पर मोबाइल नंबर अगर आप चेंज करते हो तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, तीन बार अलाउ रहेगा, उसके बाद जो तीन घंटे के बाद आप जो है चेंज की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो, यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, तो जो भी आपको चेंज करना है वो यहाँ पर करिए। उसके बाद छोटा सा बॉक्स इस पर टिक कीजिए और यहाँ पर क्लोज कर दीजिए। तो आप ये भी जो है कर सकते हो, एड्रेस में बदलाव कर सकते हो, मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हो। क्लियर। अब चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। इसके बाद आता है नॉमिनी डिटेल्स, इस पर क्लिक करते हैं और जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से नॉमिनी किसको बनाना है उसको भी आप ऐड कर सकते हो, उसके साथ आपका क्या नाता है, है ना, उसका नाम, यहाँ पर नॉमिनी का प्रूफ क्या अपलोड करोगे वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर सेम वही प्रोसेस है, छोटा सा बॉक्स इस पर टिक करके अपडेट का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने रहेंगे। इसके बाद आता है फैमिली डिटेल्स, फैमिली मेंबर को भी आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उसके साथ आपका क्या नाता है, यहाँ पर अपना हिसाब से फादर है, मदर है, सिस्टर है, जो भी है यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। डॉक्यूमेंट अपलोड करना रहेगा, प्रूफ आपको सेलेक्ट करना है, आधार, पैन, ड्राइविंग लाइसेंस। उसके बाद सबमिट कर देना, छोटा सा बॉक्स इस पर टिक करके कंसेंट देना रहता है और उसके बाद यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, नॉमिनी ऐड कर सकते हो। बैंक के डिटेल्स इस पर क्लिक करेंगे तो सेम एक और विंडो ओपन होगी, यहाँ से बैंक अकाउंट की डिटेल भी आप जो है सबमिट कर सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए बताया गया है कि जो बैंक की स्कैन कॉपी अपलोड करोगे पासबुक की या फिर चेक की, उसमें आपका नाम, आपका bank account number, IFSC code वो मेंशन होना चाहिए और अटेस्टेड होना चाहिए किसके थ्रू, एम्प्लॉयर के थ्रू, फ्रंट पेज। ठीक है, फिर उसके बाद जो आप इसको यहाँ से अपलोड कर दीजिए। यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, इसको आप रीड कर लीजिए। तो ये सारे बदलाव कर सकते हो, काफ़ी अच्छा अपडेट किया गया है। अब दूसरा जो अपडेट है वो क्या है, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, नोटिफिकेशन स्टेटस ऑफ रिक्वेस्ट। इस पर क्लिक करेंगे तो जिस भी चीज़ की आपने रिक्वेस्ट सबमिट करी है, जिसमें भी बदलाव करने की आपने रिक्वेस्ट सबमिट करी है, वो यहाँ पर आईपी पर्टिकुलर चेंज स्टेटस का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है।
और उसके बाद यहाँ पर अप्रूव की, रिजेक्टेड या फिर अप्रूव की देखनी है, या फिर जो pending with BO, pending with RO, SRO, pending with employer, यहाँ पर सेलेक्ट करके उसका स्टेटस भी देख सकते हो कि वो अप्रूव हो गई है या फिर पेंडिंग है। जब भी आप कोई रिक्वेस्ट सबमिट करोगे तो सबसे पहले आपकी जो कंपनी है, आपका जो एम्प्लॉयर है जहां पर आप काम करते हो, उसके पास जाएगी अप्रूव करने की रिक्वेस्ट, और जैसे ही आपकी कंपनी अप्रूव कर देगी उसके बाद ESIC डिपार्टमेंट के पास जाएगी, और जैसे ही ESIC डिपार्टमेंट की तरफ से अप्रूव हो जाएगी आपकी रिक्वेस्ट, फिर आपका जो है यहाँ पर डिटेल अपडेट हो जाएगी। सेम पीएफ वाला काम हो गया। पहले पीएफ में कुछ करेक्शन कराना रहता है तो पहले आप रिक्वेस्ट सबमिट कीजिए ऑनलाइन, फिर एम्प्लॉयर के पास जाएगी रिक्वेस्ट, जैसे वो अप्रूव करेगा फिर ईपीएफओ के पास जाएगी, और ईपीएफओ का अधिकारी जैसे अप्रूव करेगा आपकी जो रिक्वेस्ट अपडेट हो जाती है, अप्रूव हो जाती है, तो आपकी जो डिटेल है वो अपडेट हो जाएगी। बट ईपीएफओ ने पहले जो है ये फैसिलिटी दे रखी थी, बट ESIC डिपार्टमेंट ने अब ये फैसिलिटी दी है। तो यहाँ से आप जो स्टेटस भी पता कर सकते हो, अप्रूव का, रिजेक्टेड का, pending with BO, RO और पेंडिंग विद एम्प्लॉयर। क्लोज कर देते हैं। अब तीसरा, अच्छा, नोटिफिकेशन स्टेटस ऑफ रिक्वेस्ट, इस पर क्लिक करता हूं तो इसके साथ साथ यहां पर देखिए एक ऑप्शन और है, स्टेटस ऑफ द क्लेम. आपने क्लेम के लिए कोई रिक्वेस्ट सबमिट कर रखी है तो उसका भी स्टेटस आप देख सकते हो। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अपने हिसाब से कब से कब तक का क्लेम आईडी यहाँ पर मेंशन करनी है, एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पर आ जाएगा, सबमिट कर देना, तो क्लेम स्टेटस भी आप देख सकते हो। उसके साथ साथ तीसरा यहाँ पर है क्लेम इंटीमेशन रिक्वेस्ट स्टेटस। जब आप रिक्वेस्ट सबमिट करते हो तो उसका भी आप स्टेटस आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। जब क्लेम आप इनिशिएट करते हो तो उसका भी स्टेटस यहाँ पर देख सकते हो। अब तीसरा जो अपडेट किया है वो यहाँ पर यूजर मैनुअल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए user manual update IP particular, user manual maternity benefit claim request submission, यानी कि मैटरनिटी का जो क्लेम है उसके लिए रिक्वेस्ट कैसे आपको सबमिट करनी है, इस पर क्लिक करेंगे तो पीडीएफ आ जाएगा। और आप मैनुअली जो ip person जो रहता है उसको अपनी डिटेल्स अपडेट करनी है तो कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो है मैनुअल दे रखा है। इसके साथ साथ user manual SB and other cash benefit claim request submission कैसे करना है वो यहाँ पर पीडीएफ आ जाएगा, स्टेप बाय स्टेप दे रखा है। अब यहाँ पर देखिए मैनुअल अपडेट ip पर्टिकुलर पर क्लिक करते हैं तो एक पीडीएफ आ गया है, इसको आप डाउनलोड करके भी अपने पास रख सकते हो। तो कुछ सेकंड के लिए वेट कर लेते हैं। अभी ये जो है ओपन हो रहा है पीडीएफ। बाकी इन पीडीएफ का लिंक जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहां पर मैं दे दूंगा, वहां से आप जो है डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए ये पीडीएफ आ गया, यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको जो है पिक्चर के माध्यम से इस तरह से बता दिया जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर सारी पिक्चर यहाँ पर है, ठीक है। इस तरह से आएगा। स्टेटस रिजेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पर रिजेक्टेड दिखा देगा, अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पर अप्रूव्ड दिखा देगा, ठीक है। तो ये पीडीएफ काफी काम आएगी आपकी, इसको डाउनलोड कर लीजिए, मैं भी डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। डाउनलोड कर लिया। दूसरा यहाँ पर यूजर मैनुअल, दूसरा यहाँ पर है क्लेम कैसे आप रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो क्लेम के लिए। बाकी मैं इनके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा, आपको पीडीएफ वीडीएफ डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। मैटरनिटी के लिए यहाँ पर देखिए क्लेम रिक्वेस्ट सबमिशन मैटरनिटी के लिए, ठीक है।
तो मैं जल्द वीडियो लेके आऊँगा। देखिए cash benefit claim request submission and processing for maternity benefit, तो कैसे कर, कर सकता है क्लेम, यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। उसके बाद यहाँ पर request benefit claim request submission पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दे रखा है पूरा प्रोसेस। यहाँ पर तीसरा जो है user manually S B and other cash benefit claim request submission, तो यहाँ ये जो पीडीएफ है ये आपके काफ़ी काम आएगा। यहाँ पर जो है पूरा देखिए बिल्कुल क्लियर मेंशन कर रखा है, ये आपकी हेल्प करेगा, कुछ समझ में नहीं आता तो। तो ये तीन अपडेट किए गए हैं, update particulars, notification status of request, user manual. पहले व्यू प्रिंट ई पहचान कार्ड जो है अपडेट आया था, तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि कैसे आप जो अपना ई पहचान कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। जब अपना पूरा काम कर लें उसके बाद यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन है, आप जो है लॉग आउट कर लीजिए। तो यहाँ पर जो है पोर्टल को लॉग आउट कर लिया है, ठीक है। तो ये अपडेट किया गया है और आगे जो भी कोई नया अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दूंगा। अगर इसके बावजूद अगर आपके मन में कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपका जो भी कमेंट है उसका आंसर देने की। और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये अपडेट जो ESIC की तरफ से किया गया है आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते जल्द एक और नई जानकारी एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.